नमस्कार दोस्तों, Sahitya Samadhan के मंच से मैं डॉ. रीता गौड़ आपका हार्दिक स्वागत करती हूं, अभिनंदन करती हूं। दोस्तों, आज के सत्र में हम पढ़ने वाले हैं भक्ति काल की सूफी काव्यधारा के बहुत ही महत्वपूर्ण कवि जायसी के पद्मावत का वो अंश जो हमारे पाठ्यक्रम में है और उस अंश का नाम है नागमती वियोग खंड। तो इससे पहले कि हम सत्र शुरू करें दोस्तों, हम नागमती वियोग खंड की बात करें, पद्मावत की बात करें, हमारे लिए जरूरी है कि हम जायसी को थोड़ा सा जानें, क्योंकि उनके जीवन वृत्त से संबंधित प्रश्न भी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, और थोड़ा सा हम सूफी काव्य परंपरा को जानें ताकि पद्मावत की विषय वस्तु को समझने में हमें आसानी हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सत्र। सबसे पहले मलिक मोहम्मद जायसी के विषय में कुछ एक महत्वपूर्ण तथ्य जो आपको जानने चाहिए, हमें जानने चाहिए, क्योंकि परीक्षा की दृष्टि से ये तथ्य बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला कि सूफी काव्यधारा के आप प्रमुख कवि माने जाते हैं, यानी जायसी सूखी सूफी काव्यधारा के प्रमुख कवियों में से एक है। जन्मतिथि के विषय में विवाद है। अक्सर जन्मतिथि के विषय में प्रश्न, कवियों की जन्मतिथि के विषय में प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन पहले ही आपके मस्तिष्क में यह बात स्पष्ट हो जानी चाहिए कि जायसी की जन्मतिथि विवादग्रस्त है। आखिरी कलाम इनकी जो एक महत्वपूर्ण कृति है, उस कृति में इस पुस्तक का रचना काल सन 1936 हिजरी दिया हुआ है। हिजरी संवत, हिजरी संवत इस्लाम का संवत है जो 622 ईस्वी के लगभग प्रारंभ हुआ। और 622 ईस्वी का वर्ष क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इस वर्ष में पैगंबर मोहम्मद मक्का से मदीना की ओर प्रस्थान किया था उन्होंने, और तभी से हिजरी संवत की शुरुआत मानी गई है। तो हिजरी संवत, और अगर हम सन में देखें तो 1528 ईस्वी के लगभग बाबर के समय में बताया गया है। 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में विजय प्राप्त करने के बाद बाबर ने यहां दिल्ली सल्तनत की, मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो यानी आखिरी कलाम में इस पुस्तक का रचना काल 936 हिजरी सन यानी 1528 ईस्वी माना गया है। इसके आधार पर जायसी बाबर के समकालीन प्रमाणित होते हैं। आखिरी कलाम में अपने जन्म के विषय में, क्योंकि जन्म की बात हम कर रहे हैं, जन्म के विषय में स्वयं जायसी ने लिखा है, भा अवतार मोर नवसदी तीस बरस ऊपर कवि बदी। यानी वो अपने जन्म के विषय में बात करते हैं और वो कहते हैं भा अवतार यानी मेरा इस पृथ्वी पर अवतरण यानी जन्म, मोर मतलब मेरा, भा मतलब हुआ, भा मतलब हुआ नव यानी नौवीं, नवीं शताब्दी। नव, नवीं शताब्दी में मेरा जन्म हुआ, ये स्वयं जायसी ने कहा है और किस पुस्तक में, किस ग्रंथ में कहा है, आखिरी कलाम में कहा है। ये तथ्य बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अक्सर ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि भा अवतार मोर नवसदी ये किस कवि के जीवन से संबंधित अंश है, या फिर ये कि कौन से ग्रंथ में इस तरह का उल्लेख किया गया है, या जन्म की चर्चा जायसी के जन्म के वर्ष की चर्चा जायसी ने स्वयं किस ग्रंथ में की है। इस तरह कई तरीके से ये प्रश्न पूछा जा सकता है, तो इसको आप अच्छी तरह से कंठस्थ कर लेंगे। तीस बरस ऊपर कवि बदी और तीस वर्ष वर्ष का होने के बाद मैंने कवि कर्म प्रारंभ किया, यानी काव्य सृजन प्रारंभ किया। ये तथ्य यहाँ पर स्पष्ट रूप से स्वयं जायसी ने अपने जीवन के विषय में कहा है। अब आचार्य शुक्ल इसकी व्याख्या करते हुए बताते हैं कि इसे नवसदी पाठ मानने पर, यदि हम इस नवसदी को नवसदी ही माने तो जायसी का जन्मकाल 900 हिजरी अर्थात सन चौदह सौ बानवे ईस्वी के लगभग सिद्ध होता है। इनका जन्मकाल कहीं-कहीं, ये तो शुक्ल जी की बात है, लेकिन कहीं-कहीं 1442 ईस्वी और कहीं-कहीं 1477 ईस्वी भी मिलता है। जैसा कि हमने सत्र के शुरुआत में ही चर्चा की कि इनके जन्म के विषय में विवाद है। अगले बिंदु पर आते हैं। अब तक प्राप्त शोधों के आधार पर कवि का मूल निवास उत्तर प्रदेश स्थित जायस नगर को माना गया है और यह माना गया है कि जायस नगर इनका क्योंकि मूल निवास था, यही कारण है कि ये मलिक मोहम्मद जायसी के नाम से प्रसिद्ध हुए। पद्मावत में आपने स्वयं अपने मूल स्थान के विषय में लिखा है, जायस नगर धर्म स्थानु तहां आए कवि कीन बखानु। इसका अर्थ है कि जायस नगर मेरा स्थान था, यहाँ पर आकर मैंने कवि, कवि के रूप में बखान करना यानी वर्णन करना प्रारंभ किया, यानी काव्य सृजन प्रारंभ किया। यहाँ पर ये जो पद है तहां आए, इसके आधार पर कुछ विद्वानों ने अपने अलग-अलग मत प्रस्तुत किए हैं। तहां आए पद के आधार पर पंडित सुधाकर द्विवेदी और डॉक्टर ग्रियर्सन ने मत व्यक्त किया है कि जायसी किसी अन्य स्थान से आकर के जायस में बसे थे। तो यानी इन दोनों विद्वानों का यह मत है क्योंकि तहां आए यानी वहाँ आकर, कहां आकर, जायस नगर में आकर के उन्होंने काव्य सृजन प्रारंभ किया। तो इस ताय तहां आए पद के आधार पर पंडित सुधाकर द्विवेदी और डॉक्टर ग्रियर्सन ये मानते हैं कि जायस उनका मूल निवास स्थान नहीं था, बल्कि वे किसी और स्थान से जायस नगर में आकर के बसे थे और वहीं पर उन्होंने अपना काव्य सृजन किया।
आचार्य शुक्ल जायसी के मित्रों के नाम तथा अन्य कतिपय प्रमाणों के आधार पर जायस को ही उनका मूल निवास स्थान मानते हैं। ध्यान देंगे, जायस को मूल स्थान, निवास स्थान मानने वाले विद्वान हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल से संबंधित तथ्यों पर बहुत अधिक प्रश्न दोस्तों पूछे जाते हैं, तो उनके एक एक तथ्य को, उनके द्वारा जो भी कथन कहा गया है उसे हमें बहुत अच्छी तरह से ध्यान में रखना होगा। जबकि पंडित सुधाकर द्विवेदी और ग्रियर्सन मानते हैं कि वे जायस के मूल निवासी नहीं थे, बल्कि किसी अन्य स्थान से आकर के जायस में बसे थे। आगे चलते हैं। जायसी की मृत्यु का वर्ष नौ सौ उनचास ईस्वी अर्थात सन पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी माना गया है। आचार्य शुक्ल मृत्यु वर्ष को, यानी ये जो मृत्यु वर्ष है नौ सौ उनचास हिजरी, इसे संदेहास्पद मानते हैं। यह काल, उनका ये कथन है दोस्तों, इसे हम ध्यान से पढ़ेंगे, यह काल कहां तक ठीक है नहीं कहा जा सकता। कौन सा काल? नौ सौ उनचास हिजरी जो उनका मृत्यु का वर्ष बताया गया है वो कितना सही है इसके विषय में निश्चित रूप से कुछ नहीं कहा जा सकता, ऐसा मानते हैं आचार्य शुक्ल। इसे ठीक मानने पर कि यदि हम इसे ठीक माने कि ये बिल्कुल उनकी मृत्यु का यही वर्ष है, तो इसे ठीक मानने पर जायसी दीर्घायु नहीं ठहरते, क्योंकि कुल उनचास वर्ष की अवस्था में, क्योंकि 900 हिजरी उनका जन्म का वर्ष माना गया है, नौ सौ उनचास को यदि हम उनकी मृत्यु का वर्ष माने तो ऐसी स्थिति में उनकी आयु, कुल आयु केवल उनचास वर्ष सिद्ध होती है और वे दीर्घायु नहीं ठहरते। उनका परलोकवास उनचास वर्ष से भी कम अवस्था में सिद्ध होता है। पर जायसी ने पद्मावत के उपसंहार में वृद्धावस्था का जो वर्णन किया है वह स्वतः अनुभूत सा जान पड़ता है। यानी आचार्य शुक्ल इस हिजरी संवत को सही मानने में शंका इसलिए व्यक्त करते हैं क्योंकि पद्मावत के उपसंहार में जो वृद्धावस्था का वर्णन मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा किया गया है वह ऐसा लगता है मानो अपने निजी अनुभव, कवि के निजी अनुभव वहां अभिव्यक्त हुए हैं। तो यदि उनके ये निजी अनुभव हैं वृद्धावस्था से संबंधित, तो स्पष्ट है कि उनकी मृत्यु अल्पायु में नहीं हुई थी, कम आयु में नहीं हुई थी, दीर्घायु थे वे और उन्होंने वृद्धावस्था की स्थितियों को स्वयं अनुभव किया था। यही कारण है कि वो इतना सटीक, इतना स्वाभाविक वृद्धावस्था का चित्रण कर सके। तो इस वृद्धावस्था के वर्णन के आधार पर वो इस पर संदेह नौ सौ उनचास हिजरी को जायसी की मृत्यु का वर्ष मानने में शंका उत्पन्न करते हैं। कौन? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। आगे चलते हैं। जायसी निजामुद्दीन औलिया एक सूफी संत थे। निजामुद्दीन औलिया की शिष्य परंपरा में थे। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, आपको ध्यान में रखना है। आचार्य शुक्ल सैयद अशरफ जहांगीर को और डॉक्टर ग्रियर्सन शेख मोहिदी को। आचार्य शुक्ल किसे उनका दीक्षा गुरु मानते हैं? आचार्य शुक्ल मानते हैं सैयद अशरफ जहांगीर को और डॉक्टर ग्रियर्सन मानते हैं शेख मोहिदी को उनका दीक्षा गुरु। इस विषय में आचार्य शुक्ल लिखते हैं, गुरु वंदना से इस बात का ठीक ठीक निश्चय नहीं होता कि वे मानिकपुर के मोहिउद्दीन के मुरीद थे। मोहिउद्दीन इनका शेख मोहिदी का वास्तविक नाम है और वे शेख मोहिदी के नाम से लोक में प्रचलित है, या इसलिए यहाँ पर शेख मोहिदी लिखा गया है। शेख मोहिदी और मोहिउद्दीन एक ही हैं। मुरीद का अर्थ होता है अनुयायी, यानी आचार्य शुक्ल कहते हैं कि उन्होंने पद्मावत में जो गुरु वंदना की है उसके आधार पर हम निश्चित रूप से ये नहीं कह सकते कि वे मानिकपुर के मुहिउद्दीन के मुरीद थे, यानी अनुयायी थे, यानी शिष्य थे, या जायस के सैयद अशरफ के शिष्य थे। पद्मावत में दोनों पीरों का उन्होंने उल्लेख किया है और जिन पंक्तियों में उल्लेख किया है उन्हें हमें ध्यान में रखना जरूरी है। जायसी लिखते हैं, सैयद अशरफ पीर प्यारा, जय मोहि पंथ दीन उजियारा, गुरु मोहिदी खेवक में सेवा, चले उताइल जेही कर खेवा। इस पंक्ति का अर्थ समझ लेंगे। यहाँ पर जायसी कह रहे हैं कि मेरे प्यारे यानी प्रिय यानी श्रद्धेय, पीर मतलब गुरु, श्रद्धेय गुरु कौन है? सैयद अशरफ है, क्योंकि उन्होंने मुझे वास्तविक जीवन का जो वास्तविक मार्ग है वो प्रदान किया, उसका पथ प्रशस्त किया, उसे प्रकाश से युक्त किया। उजियारा यानी प्रकाश युक्त किया, यानी मुझे सही मार्ग पर आगे बढ़ाया। किसने बढ़ाया? मेरे प्रिय श्रद्धेय गुरु सैयद अशरफ ने बढ़ाया। दूसरी पंक्ति में वे लिखते हैं, गुरु मोहिदी खेवक में सेवा, और मैंने गुरु मोहिदी यानी मोहिउद्दीन की भी मैंने सेवा की और उन्होंने मेरी जीवन रूपी नाव को खेया। खेवक यानी नौका चलाने वाला, यानी मेरी जीवन रूपी नैया को आगे बढ़ाया और चले उताइल जेही कर खेवा, और उस जीवन रूपी नैया को उताइल यानी शीघ्रता से, जल्दी, शीघ्रता से चलाकर मुझे लक्ष्य तक पहुंचाया। यानी यहाँ सैयद अशरफ और गुरु मोहिदी दोनों के प्रति श्रद्धा का भाव जायसी ने अभिव्यक्त किया है। तो यही कारण है कि शुक्ल जी कहते हैं कि इनके आधार पर यह नहीं निर्धारित किया जा सकता कि वास्तविक गुरु कौन थे जायसी के। अखरावट में इन दोनों की चर्चा की गई है, यानी पद्मावत में तो है ही इनकी चर्चा, अखरावट जो जायसी का एक अन्य ग्रंथ है उसमें भी इन दोनों की चर्चा की गई है। आखिरी कलाम जो उनकी एक और कृति है उसमें सैयद अशरफ का ही उल्लेख है, यानी पद्मावत और अखरावट में दोनों गुरुओं की वंदना की गई है, उनका उल्लेख किया गया है, लेकिन आखिरी कलाम एक ऐसी कृति है जिसमें केवल सैयद अशरफ का ही उल्लेख है। इस बिंदु को आप कंठस्थ कर लेंगे, कौन सी कृति में यानी आखिरी कलाम में किस गुरु का उल्लेख किया गया है, प्रश्न पूछा जा सकता है, तो सैयद अशरफ का उल्लेख किया गया है। पीर शब्द का प्रयोग भी जायसी ने सैयद अशरफ के नाम से पहले ही किया है, यानी गुरु के रूप में उन्होंने सैयद अशरफ को ही स्वीकार किया है और अपने को उनके घर का बंदा कहा है। उनके घर का बंदा कहने का अर्थ है कि वे उनके दीक्षा गुरु थे। इससे हमारा अनुमान है कि उनके दीक्षा गुरु तो थे सैयद अशरफ, पर पीछे, पीछे यानी बाद में, पर पीछे से उन्होंने मुहिउद्दीन की सेवा की और उनसे बहुत कुछ ज्ञानोपदेश और शिक्षा प्राप्त की। यानी शुक्ल जी उक्त पंक्तियों के आधार पर यह निष्कर्ष निकालते हैं कि सैयद अशरफ उनके मूल गुरु थे, प्रमुख दीक्षा गुरु थे, लेकिन कालांतर में उन्होंने गुरु मोहिदी की बहुत अधिक सेवा की और उनसे भी ज्ञान और शिक्षा प्राप्त की। जायस वाले दो सैयद अशरफ, लेकिन जायस नगर जिसको मूल निवास स्थान मानते हैं कुछ विद्वान जायसी का, वे मानते हैं कि सैयद अशरफ के जो पोते थे मुबारक शाह बोदले, वे जायसी के पीर थे, लेकिन यह कथन शुक्ल जी को उचित प्रतीत नहीं होता। ये कथन जो हम पढ़ रहे हैं दोस्तों, ये शुक्ल जी का जायसी के गुरु के विषय में अभिव्यक्त कथन है। आचार्य शुक्ल ने जायसी की केवल तीन कृतियों का उल्लेख किया है। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है, प्रश्न पूछा जा सकता है कि आचार्य शुक्ल ने कौन सी तीन कृतियों का उल्लेख किया है, तो वो है पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम। लेकिन इसके अतिरिक्त भी कुछ एक कृतियाँ जायसी की हमें मिलती हैं जिनके नाम है कहरनामा, चित्ररेखा, मसलनामा और कान्हावत आदि। जायसी की इन कृतियों का पता भी हमें अन्य स्रोतों से चलता है। आगे चलते हैं। अब बात आती है क्योंकि जायसी सूफी काव्यधारा के महत्वपूर्ण कवि थे, यही कारण है कि हमें एक बार फिर से, हालाँकि हम सूफी काव्यधारा को पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन एक बार जायसी के संदर्भ में हम इस पर एक दृष्टिपात कर लें तो हमें पद्मावत समझने में आसानी होगी। तो कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु हैं दोस्तों। सबसे महत्वपूर्ण बात जो पद्मावत के संदर्भ में हमें जाननी चाहिए वो है परमात्मा को प्रियतमा के रूप में और को प्रिय के रूप में मानकर आत्मा के परमात्मा से मिलन की कथा प्रस्तुत करना सूफी काव्यधारा का आधार था। यानी सूफी काव्यधारा में विषय वस्तु आत्मा और परमात्मा के मिलन से संबंधित थी, लेकिन वहाँ पर साधक को क्या माना गया? साधक को माना गया आत्मा और प्रियतमा, यानी प्रिय आत्मा है, पुरुष आत्मा है, और प्रियतमा कौन है? परमात्मा। तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे, यानी परमात्मा को एक स्त्री के रूप में, प्रियतमा के रूप में यहाँ देखा गया। भारत में सूफी मत का प्रचार बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया। यह बिंदु भी आपको ध्यान में रखना है कि किसने सूफी मत का प्रचार भारत में किया, कब किया, बारहवीं तेरहवीं शताब्दी में, यानी बारहवीं शताब्दी का अंत था और तेरहवीं शताब्दी का प्रारंभ था। चिश्ती संप्रदाय के बाद और भी कई सूफी संप्रदाय भारत में विकसित हुए, जिनमें सबसे महत्वपूर्ण है शेख बहाउद्दीन जकारिया के नेतृत्व में विकसित सुहरावर्दी संप्रदाय। इस सुहरावर्दी संप्रदाय के आदि प्रवर्तक शेख शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी माने गए हैं और पंद्रहवीं शताब्दी में सूफी संप्रदाय का के का एक अन्य रूप सामने आया और उसके नेतृत्वकर्ता थे बंदगी मोहम्मद गौस, जिन्होंने कादरी संप्रदाय की स्थापना की। कादरी संप्रदाय के आदि प्रवर्तक शेख अब्दुल कादिर गिलानी माने गए हैं। इन दोनों संप्रदायों ने चिश्ती संप्रदाय के बाद, यानी सुहरावर्दी संप्रदाय और कादरी संप्रदाय, इन दोनों ने सूफी संप्रदाय का प्रचार और प्रसार किया, लेकिन किसके बाद? चिश्ती संप्रदाय के बाद, यानी प्रवर्तक सूफी संप्रदाय का कौन थे? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। हिंदी साहित्य में सूफी काव्य परंपरा का सूत्रपात 1370 ईस्वी के लगभग असाइत ने हंसावली काव्य की रचना करके कहा, किया। एक बात और आपको ध्यान में रखनी है दोस्तों कि कौन सा सूफी काव्य का प्रथम ग्रंथ है सूफी काव्य परंपरा का, इस विषय में भी विद्वानों के भिन्न भिन्न मत हैं, लेकिन गणपति चंद्र गुप्त मानते हैं कि सूफी काव्य परंपरा का सूत्रपात 1370 ईस्वी में हुआ। कब? जब असाइत ने हंसावली नामक एक सूफी काव्य की रचना की। किसका मत है? गणपति चंद्र गुप्त का मत है। आगे चलेंगे। डॉक्टर रामकुमार वर्मा मानते हैं कि तेरह नवासी में मुल्ला दाऊद ने चंदायन लिखकर सूफी काव्य परंपरा का सूत्रपात किया। हजारी प्रसाद द्विवेदी मानते हैं कि सत्य कथा 1500 ईस्वी में लिखकर ईश्वर दास ने इस परंपरा का, यानी सूफी काव्य परंपरा का सूत्रपात किया। लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं कि कुतुबन ने जब मृगावती लिखी 1501 ईस्वी में, तभी से सूफी काव्य परंपरा का सूत्रपात हुआ। तो ये बात, ये बिंदु आपको ध्यान में रखने हैं। विशेष तौर पर आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल के मत को कंठस्थ कर लेना है। आचार्य शुक्ल के हिंदी साहित्य के इतिहास में जो कुछ भी कहा गया है जायसी के विषय में, सूफी के विषय में, पद्मावत के विषय में, उन पर एक नजर डालते हैं ताकि उन में से कोई भी कथन यदि परीक्षा में पूछा जाए, उस पर आधारित प्रश्न पूछा जाए, तो हम उसका सही जवाब दे सकें। तो सबसे पहला जो कथन है शुक्ल जी का, जिस प्रकार दूसरी जाति या मत वालों के हृदय हैं उसी प्रकार हमारे भी हैं। जिस प्रकार दूसरे के हृदय में प्रेम की तरंगें उठती हैं उसी प्रकार हमारे हृदय में भी। क्या कहना चाह रहे हैं शुक्ल जी? शुक्ल जी कहना चाह रहे हैं कि हिंदू और मुस्लिम संप्रदाय अलग-अलग थे, दोनों के बीच सद्भाव की कमी थी, लेकिन सूफी संप्रदाय के विकसित होने के बाद, पद्मावत के खासतौर पर रचित होने के बाद, यानी सूफी काव्यों काव्यधारा के विकसित होने के बाद ऐसा हुआ कि हिंदू और मुस्लिम संप्रदाय एक दूसरे की भावनाओं को समझने लगे, यानी वे एक दूसरे के निकट आए। इसी बात को यहां स्पष्ट किया जा रहा है कि जिस प्रकार दूसरी जाति या मत वालों, मत वालों के हृदय हैं, यानी जितनी संवेदनशीलता दूसरी जाति में है उतनी ही संवेदनशीलता हम में भी है। जिस प्रकार दूसरे के हृदय में प्रेम की तरंगें उठती है उसी प्रकार हमारे हृदय में भी उठती हैं, यानी मूलभूत मानवीय एकता का आधार जो संवेदना है, जो भावना है, वो सभी मनुष्यों के हृदय में, चाहे वे किसी भी जाति या संप्रदाय के हों, समान रूप से ही उत्पन्न होती है। आगे चलते हैं।
प्रिय का वियोग जैसे दूसरे को व्याकुल करता है, वैसे ही हमें भी। माता का जो हृदय दूसरे के यहाँ है, दूसरे शब्द का अर्थ है दूसरी जाति, दूसरा संप्रदाय, वही हमारे यहाँ भी। जिन बातों से दूसरों को सुख दुख होता है, उन्हीं बातों से हमें भी। इस तथ्य का प्रत्यक्षीकरण कुतुबन जायसी आदि प्रेम कहानी के कवियों द्वारा हुआ। अपनी कहानियों द्वारा इन्होंने प्रेम का शुद्ध मार्ग दिखाते हुए उन सामान्य जीवन दशाओं को सामने रखा जिनका मनुष्य मात्र के हृदय पर एक प्रभाव दिखाई देता है। इस कथन का सारांश यह है दोस्तों कि कुतुबन और जायसी ने जब सूफी काव्य लिखे, जो हिंदू समाज में, हिंदू धर्म में, हिंदू संस्कृति में प्रचलित प्रेम कथाओं पर, लोक कथाओं पर आधारित थे और उनके माध्यम से माध्यम से आध्यात्मिक भावों की व्यंजना की, तब पहली बार लोगों को, यानी हिंदू संप्रदाय वालों को और मुस्लिम संप्रदाय वालों को यह समझ में आया कि जितनी संवेदनशीलता मुसलमानों में है, उतनी ही संवेदनशीलता हिंदुओं में भी है। जितनी पीड़ा जिस किसी विशेष परिस्थिति में, जितना सुख दुख हिंदुओं को होता है, उतना ही सुख दुख उन्हें भी होता है, यानी मुसलमानों को भी होता है। यानी सभी जातियों के हृदय में जो मानवीय भावनाएँ हैं वो मूलतः एक हैं। और इस बात से परिचय कराने में सबसे महत्वपूर्ण योगदान है कुतुबन और जायसी का, यानी सूफी काव्यधारा का, जिन्होंने प्रेम कहानियों के माध्यम से आध्यात्मिक विचारधाराओं को अभिव्यक्त किया। आगे चलते हैं। हिंदू हृदय, दूसरा कथन है, हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने करके अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं इन्हीं के ब्रैकेट में कुतुबन और जायसी आदि का नाम लेना पड़ेगा। इन्होंने मुसलमान होकर हिंदुओं की कहानियाँ हिंदुओं की ही बोली में पूरी सहृदयता से कहकर उसके जीवन की मर्मस्पर्शी अवस्थाओं के साथ अपने उदार हृदय का पूर्ण सामंजस्य दिखा दिया। तो इसका कथन ये कथन बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदू हृदय और मुसलमान हृदय आमने सामने अजनबीपन मिटाने वालों में इन्हीं का नाम लेना पड़ेगा। ये कथन बहुत महत्वपूर्ण है। ये किसका कथन है, ये आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है और किससे संबंधित है? कुतुबन और जायसी नामक सूफी काव्यधारा के कवियों से संबंधित है। इस कथन का मूल भाव यह है दोस्तों कि जायसी और कुतुबन इन दोनों सूफी कवियों ने जो अजनबीपन, जो अलगाव, जो दूरियाँ व्याप्त थी हिंदू और मुस्लिम संप्रदायों में, उन्हें दूर किया और उन्हें निकट लाए, आपने सामने खड़ा किया, यानी उन्हें निकट लाए। आगे चलें। कबीर ने केवल भिन्न प्रतीत होती हुई परोक्ष सत्ता की एकता का आभास दिया था। प्रत्यक्ष जीवन की एकता का दृश्य सामने रखने की आवश्यकता बनी थी, वह जायसी द्वारा पूरी हुई। बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। यहाँ पर शुक्ल जी क्या कहना चाह रहे हैं कि कबीर ने जो एकता का संदेश दिया था, वो एकता का संदेश परोक्ष सत्ता से संबंधित था। परोक्ष सत्ता क्या है? परोक्ष का मतलब होता है जो सामने नहीं है, जो प्रत्यक्ष नहीं है, यानी परमात्मा।
परोक्ष सत्ता हुई परमात्मा, यानी सभी धर्म कोई भी हो, संप्रदाय कोई भी हो, ईश्वर एक है, चाहे हम उसे अल्लाह कहें, चाहे हम उसे राम कहें, कृष्ण कहें या ईसा मसीह कहें। ये जो एकता है परोक्ष सत्ता की, उसका संदेश कबीर ने दिया। लेकिन जीवन में एकता किस प्रकार है, संस्कृति में एकता किस प्रकार है, व्यवहार में, मानवीय भावनाओं में एकता किस प्रकार है, यानी प्रत्यक्ष जीवन में एकता किस प्रकार है सभी संप्रदायों के बीच, उसे सामने रखने की जरूरत थी, ताकि समाज में, भारतीय समाज में जहां भिन्न-भिन्न संप्रदायों के लोग थे, उनके बीच एकता और सद्भाव उत्पन्न हो, वह कार्य जायसी ने पूरा किया, ऐसा मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। अगले बिंदु पर आते हैं। पद्मावत को पढ़ने से यह प्रकट हो जाएगा कि जायसी का हृदय कैसा कोमल और प्रेम की पीर से भरा हुआ था। प्रेम की पीर का अर्थ होता है पीड़ा। ये प्रेम, प्रेम कौन सा है? ये प्रेम है आध्यात्मिक, यानी आत्मा का परमात्मा के प्रति प्रेम। क्या लोक पक्ष में और क्या भागवत पक्ष में, दोनों ओर उसकी गूढ़ता और गंभीरता विलक्षण दिखाई देती है। जायसी की पद्मावत बहुत प्रसिद्ध हुई। देखिए, क्या लोक पक्ष में, क्या भागवत पक्ष में। लोक पक्ष यानी प्रत्यक्ष जीवन और भागवत पक्ष यानी परमात्मा से संबंधित आध्यात्मिक। ये तो हो गया आध्यात्मिक जीवन और ये हो गया लौकिक जीवन, सांसारिक जीवन। यानी पद्मावत की खास बात शुक्ल जी के अनुसार यह है कि यहां लोक पक्ष में, लौकिक जीवन में भी एकता का चित्रण बहुत सुंदर रूप में किया गया और परमात्मा यानी आध्यात्मिक दृष्टि से भी एकता का प्रतिपादन किया गया, यानी ईश्वर की एकता, ब्रह्म की एकता का प्रतिपादन भी यहां बहुत ही खूबसूरती के साथ किया गया। और यही कारण है कि शुक्ल जी कहते हैं कि जायसी की जो पद्मावत नामक कृति है वो बहुत अधिक प्रसिद्ध हुई। आगे चलें। जायसी की कीर्ति का आधार पद्मावत ही है। यह प्रबंध काव्य हिंदी में अपने ढंग का निराला है। यह इतना लोकप्रिय हुआ कि इसका अनुवाद बंग भाषा में सन 1650 ईस्वी के लगभग अराकान में हुआ। बंग, बंगाली भाषा में 1650 ईस्वी में अराकान नामक क्षेत्र में इसका अनुवाद किया गया। इतना ज्यादा लोकप्रियता प्राप्त की पद्मावत ने। अब डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास ग्रंथ में क्या कहा गया है उस, उससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं को जान लेते हैं। मलिक मोहम्मद जायसी कृत पद्मावत, पद्मावत का रचना काल माना गया है 1540 ईस्वी, कंठस्थ कर लेंगे, को इस परंपरा का प्रौढ़तम काव्य माना जाता है। यानी डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में कहा गया है कि जायसी ने का जो पद्मावत नामक काव्य है वो सूफी काव्य धारा का एक प्रौढ़तम काव्य है, यानी वहां सारी सूफी काव्य की जो प्रवृत्तियां हैं वो अपने चरमोत्कर्ष पर दिखाई देती हैं। इसमें चित्तौड़ के राजा रतन सेन एवं सिंघल द्वीप की राजकुमारी पद्मावती के प्रेम, विवाह और विवाहोत्तर जीवन का चित्रण मार्मिक रूप में हुआ है। इस पंक्ति को भी आप अच्छी तरह ध्यान में रख लेंगे। इसकी कथावस्तु को आलोचकों ने दो खंडों में विभक्त किया है। किसने? आलोचकों ने।
रत्नसेन पद्मावती के विवाह तक का जो भाग है उसे पूर्वार्ध कहा गया है और उत्तरार्ध भाग में विभाजित किया गया है और पूर्वार्ध को में काल्पनिकता का समावेश बताया है आलोचकों ने और उत्तरार्ध को ऐतिहासिक तथ्यों से युक्त माना है। किंतु ये दोनों ही निष्कर्ष अब विवादास्पद हो गए हैं। कुछ आलोचक, कहने का मतलब क्या हुआ, कुछ आलोचकों ने पद्मावत को दो खंडों में विभक्त माना है, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। पूर्वार्ध को कल्पना जनित माना है, कल्पनाजन्य माना है, काल्पनिक माना है और उत्तरार्ध को ऐतिहासिक तथ्यों से पुष्ट बताया है। लेकिन इस मत को अब स्वीकार नहीं किया जा सकता, ये मत विवादास्पद है। पद्मावत को के विभिन्न पात्र विभिन्न दार्शनिक तत्वों के भी प्रतीक हैं। इस दृष्टि से इसे रूपक काव्य कहा जाता है, जिसे अंग्रेजी में एलिगरी कहते हैं। रूपक अलंकार दोस्तों आपको पता होगा, उपमेय पर उपमान का जब अभेद आरोप किया जाता है तो वहां रूपक अलंकार होता है। उसी बात को ध्यान में रखते हुए जब नायक और नायिका जो भी है महाकाव्य के या किसी कृति के, उन पर किसी अन्य नायक और नायिका के यानी किसी अन्य व्यक्तित्व का आरोप किया जाता है कि जो भी बात कही जाए वो कथन लौकिक संदर्भ में यानी उपमेय के संदर्भ में भी उचित हो और उपमान के संदर्भ में भी उचित हो, वहां उस काव्य को रूपक काव्य कहा जाता है। आगे चलते हैं। रूपक स्पष्टतः भारतीय निर्गुण साधना का द्योतक है, जिसमें रतन सेन साधक का मन, रतन सेन जो यहाँ का नायक है पद्मावत का, वो साधक के मन का प्रतीक, चित्तौड़ शरीर के सुख का प्रतीक, और गुरु हीरामन तोता, यहां लिखा नहीं गया है इस कथन में, लेकिन हीरामन तोते को गुरु का प्रतीक माना गया है, और सात्विक ज्ञान यानी पद्मावती को सात्विक ज्ञान का प्रतीक माना गया है, और सहायता से अंत में मोक्ष प्राप्त करता है। यानी निर्गुण साधना में यह बताया गया है कि किस प्रकार एक गुरु के निर्देशन में एक जीवात्मा परमात्मा को प्राप्त कर इन सांसारिक बंधनों से मुक्ति प्राप्त करती है। इस बात को, निर्गुण साधना के इस तथ्य को यदि हम स्वीकार करें तो हमें यहाँ ये जो रूपक काव्य है वो सीधा का सीधा भारतीय निर्गुण साधना से जुड़ा हुआ संबंधित हो, प्रतीत होता है। ऐसी मान्यता अभिव्यक्त की गई है डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास ग्रंथ में। आचार्य शुक्ल ने जायसी के प्रतीकार्थों को तोड़ मरोड़ कर, इतिहास कौन सा है, डॉक्टर नगेंद्र का इतिहास, आचार्य शुक्ल ने जायसी के प्रतीकार्थों को तोड़ मरोड़ कर उन्हें ऐसा रूप देने की चेष्टा की जिससे कि इस रूपक से भारतीय निर्गुण साधना के स्थान पर सूफी साधना की व्यंजना हो सके। यानी डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में यह कहा गया है कि जो प्रतीकात्मकता, जो रूपक डॉक्टर आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अपने ग्रंथ में अभिव्यक्त किए, वास्तव में मूल रूप में जो रूपक थे, यानी जायसी कवि ने जो स्वयं जिनका प्रतीक माना अपने विभिन्न घटनाओं को, विभिन्न व्यक्तित्व को, नायक नायिका को, उसको पूरी तरह से बदल दिया, क्योंकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल चाहते थे कि ये निर्गुण साधना का व्यंजक न बने काव्य, बल्कि सूफी साधना का व्यंजक बने। जायसी ने रत्नसेन को मन, मन का प्रतीक माना था।
शुक्ल जी ने उसे आत्मा का प्रतीक मान लिया। ये परिवर्तन आप ध्यान देंगे। जायसी ने स्वयं अपने ग्रंथ में रतन सेन को मन का प्रतीक माना, लेकिन शुक्ल जी ने उसे आत्मा का प्रतीक बना दिया। कवि के अनुसार पद्मावती केवल सात्विक बुद्धि श्रद्धा युक्त ज्ञान, यानी जायसी के ने पद्मावती को एक सात्विक बुद्धि का प्रतीक माना, जबकि शुक्ल जी ने उसे बुद्धि अर्थात परमात्मा का प्रतीक मान लिया। इसका परिणाम यह हुआ कि रत्नसेन पद्मावती अर्थात आत्मा परमात्मा के मिलन के बाद ये रूपक आगे बढ़ ही नहीं पाता, ऐसा कथन अभिव्यक्त किया गया है डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास ग्रंथ में। शुक्ल जी का यह कथन कि रत्नसेन पद्मावती आत्मा परमात्मा के प्रतीक हैं, आज भी हमारे लिए वेद वाक्य है। यानी इस बात को भले ही नगेंद्र के इतिहास में नकारा गया हो, क्योंकि जायसी ने अप, अपने ग्रंथ में स्वयं इन प्रतीकों के विषय में भिन्न मत अभिव्यक्त किया है, लेकिन फिर भी यह कहा गया है कि ये इतना ज्यादा स्थापित हो चुका है हिंदी साहित्य जगत में कि एक तरह से वेद वाक्य, वेद वाक्य वो वाक्य होता है जिसके विषय में कोई चुनौती, कोई तर्क उसको खंडित नहीं की, तर्क से उसे खंडित नहीं किया जा सकता। तो एक तरह से शुक्ल जी का मत कि रत्नसेन और पद्मावती आत्मा और परमात्मा के प्रतीक हैं, ये हमारे लिए वेद वाक्य बन गया है। जायसी पर अनेक विद्वानों ने अपनी अपनी दृष्टि से शोध कार्य किया, किंतु पद्मावत के रूपक संबंधी उपर्युक्त लक्ष्मण रेखा के उल्लंघन का साहस उनमें से कोई भी नहीं कर सका। उपर्युक्त लक्ष्मण रेखा का अर्थ क्या है? आत्मा और परमात्मा का, रत्नसेन और पद्मावती को आत्मा और परमात्मा का प्रतीक मानने की जो लक्ष्मण रेखा शुक्ल जी ने खींची थी, उसका उल्लंघन कोई भी शोध कार्य करने वाला विद्वान नहीं कर सका। यदि जायसी के संकेतों को यथार्थ रूप में ग्रहण करते हुए उनका अनुगमन किया जाए तो पद्मावत का समस्त रूपकत्व सर्वथा संगत एवं निर्दोष प्रतीत होता है, किंतु उस स्थिति में वह सूफी साधना का प्रतिपादक न बनकर भारतीय मोक्ष साधना का ही व्यंजक सिद्ध होता है। डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास ग्रंथ में कहा गया है कि यदि जायसी ने जो प्रतीक बताए हैं पद्मावत के, उनको पूरी तरह से स्वीकार कर लिया जाए तो यह ग्रंथ सूफी साधना का व्यंजक न होकर भारतीय निर्गुण साधना पद्धति का अभिव्यंजक प्रमाणित होता है। पद्मावत और कामायनी, देखिए किस किन काव्यों की तुलना की जा रही है डॉक्टर नगेंद्र के इतिहास में, पद्मावत और कामायनी। पद्मावत और कामायनी दोनों में ही साधक सात्विक बुद्धि या श्रद्धा की सहायता से बंधनों से मोक्ष या अलौकिक आनंद प्राप्त करते हैं। वहां मनु भी श्रद्धा की सहायता से आनंदवाद की स्थिति तक पहुंचते हैं और यहां पर पद्मावत में रत्नसेन भी श्रद्धा यानी बुद्धि के, सात्विक बुद्धि के सहारे परमात्मा यानी पद्मावती को प्राप्त करने में सफल होते हैं। यानी दोनों को मुक्ति और अलौकिक आनंद किससे प्राप्त होता है? श्रद्धा के सहारे। अतः पद्मावत के रूपक तत्व का संबंध सूफी मत से न होकर भारतीय साधना पद्धति से सिद्ध होता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इस बात को ध्यान में रखेंगे।
कवित्व और भाव व्यंजना की दृष्टि से पद्मावत अत्यंत उच्च कोटि का काव्य है। पद्मावती के सौंदर्य, नागमती के विरह, रत्नसेन के साहस, त्याग एवं शौर्य की व्यंजना इसमें अत्यंत प्रभावोत्पादक शैली में की गई है। भारतीय कथा काव्य की प्राय सभी रूढ़ियों एवं प्रवृत्तियों का नियोजन इसमें सफलतापूर्वक हुआ है। काव्य की शैली में सर्वत्र प्रौढ़ता और गंभीरता परिलक्षित होती है। इसका मतलब यह हुआ कि भारतीय कथा काव्य में काव्य की श्रेष्ठता के निर्धारक जो भी मानदंड थे, जो भी मूल्य थे, उन सबको यहाँ पर अच्छी तरह से उनका पालन किया गया है। समग्र रूप में यह अत्यंत उच्च कोटि का प्रबंध काव्य है। काव्य रूप क्या है? ये एक प्रबंध काव्य है, जिसकी तुलना में रामचरितमानस और कामायनी जैसे कुछ काव्य ही रखे जा सकते हैं। अब बात आती है कि पद्मावत के विषय में भी महत्वपूर्ण तथ्य हमें जान लेने चाहिए। स्वयं जायसी ने पद्मावत का रचनाकाल का क्या माना है? 927 हिजरी अर्थात 520 21 ईस्वी बताया है। कहीं पर दोस्तों ये मैंने 500 1520 और 21 इसलिए लिखा है कि शुक्ल जी के इतिहास में तो 1520 लिखा है और अन्य ग्रंथों में 1521 लिखा गया है, तो इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। लेकिन हिजरी संवत यही है, 927 हिजरी अर्थात 1520 और 21 बताया गया है, तथा साथ ही अपने समकालीन बादशाह का नाम इन्होंने शेरशाह बताया है। 1540 से 45 ईस्वी के बीच भारत पर शेरशाह का शासन था, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। यानी शेरशाह उनके समकालीन शासक थे। ये दोनों ही तथ्य परस्पर विरोधी हैं, क्योंकि 927 ईस्वी यानी 1520 21 ये शेरशाह का शासनकाल नहीं है। दूसरी ओर समकालीन शेरशाह जो शासक का नाम है वो शेरशाह बताया जा रहा है, यानी ये परस्पर विरोधी दोनों कथन है। आगे चलते हैं। माना गया है कि पद्मा, तो इन दोनों कथनों का निष्कर्ष क्या निकाला है विद्वानों ने? ये निकाला है कि पद्मावत का सृजन करने की जो शुरुआत है वो जायसी ने 1520-21 ईस्वी के प्रारंभ में शुरू की और 1540 ईस्वी में यह काव्य पूर्ण हुआ, यानी शेरशाह के शासनकाल में इस काव्य का समापन हुआ, ये पूरी तरह से इसका सृजन पूर्ण हुआ। बंगाल के कवि अलावल ने पद्मावत का बंगला में अनुवाद किया और उसका रचनाकाल 927 हिजरी ही बताया है। सिंगल द्वीप की राजकुमारी पद्मावती और चित्तौड़ के राजा रतनसेन के प्रेम का वर्णन है। पद्मावत की काव्य भाषा कौन सी है? ठेठ अवधी है। और इसकी लिपि कौन सी है? फारसी है। इन बिंदुओं को आप कंठस्थ कर लेंगे। पद्मावत अवधी भाषा में रचित पहला महाकाव्य माना जाता है, क्योंकि पद्मावत के बाद किसकी रचना हुई? अवधी के एक अन्य महत्वपूर्ण महाकाव्य रामचरितमानस की रचना हुई।
पद्मावत की कथा कितने खंडों में विभक्त है? सत्तावन खंडों में वर्णित है। देखिए, जिन दो खंडों की बात हमने की थी वो आलोचकों के द्वारा स्वीकृत खंड हैं, पूर्वार्ध और उत्तरार्ध। लेकिन यहाँ जिन खंडों की बात की जा रही है वो स्वयं जायसी ने इस पूरी कथा को, इस पूरे प्रबंध काव्य को सत्तावन खंडों में वर्णित किया है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। पद्मावत का पहला खंड कौन सा है, प्रश्न पूछा जा सकता है, स्तुति खंड है। अब ये स्तुति खंड, स्तुति का अर्थ होता है पूजा करना, वंदना करना। इसमें क्रमशः किस किस की पूजा की गई है, किसकी वंदना की गई है? ईश्वर की, सबसे पहले ईश्वर की वंदना, उसके बाद ईश्वर के जो संदेशवाहक होते हैं पैगंबर मोहम्मद, उनकी वंदना की गई है। उसके बाद उस समय इस्लाम के जितने भी चार खलीफा हुए, कौन कौन से खलीफा? अबू बक्र, उमर, उस्मान और अली, इन चारों की वंदना की गई है। उसके बाद शाह वक्त यानी उस समय जो भी शासक था यानी शेरशाह सूरी की वंदना की गई है। उसके बाद गुरु सैयद अशरफ और गुरु सैयद मोहिउद्दीन की वंदना की गई है। और उसके बाद कवि ने अपना स्वयं का परिचय दिया है, क्योंकि पद्मावत मसनवी, फारसी की मसनवी शैली पर रचित काव्य है और मसनवी शैली में जिस काव्य का सृजन किया जाता है उसमें वंदना का क्रम यही रखा जाता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए जायसी ने स्तुति खंड में ये वंदनाएँ की हैं और उसके बाद अंत में अपना स्वयं का परिचय प्रस्तुत किया है। इसके पश्चात अपने स्वयं के परिचय के बाद वे अपने चार मित्रों का परिचय देते हैं। उन चार मित्रों के नाम हैं यूसुफ मलिक, सलार कादिम, मियां सलोने और बड़े शेख जी। उनका मित्रों का परिचय भी यहाँ पर जायसी ने दिया है। इसी क्रम में जायसी जायस नगर को अपना नगर बताते हुए अपनी काव्य रचना के विषय में बताते हैं। पद्मावत काव्य की रचना फारसी की कौन सी शैली है? फारसी की मसनवी शैली के आधार पर की गई है, जैसा कि मैंने अभी बताया। विजय नारायण देव शाही एक विद्वान, एक आलोचक हुए हैं हिंदी साहित्य के। वे पद्मावत को अपने ढंग की त्रासदी मानते हैं, यानी अपने ढंग की त्रासदी पद्मावत को किसने माना है? तो नाम आना चाहिए उत्तर में विजय नारायण देव शाही। पद्मावत के प्रथम भाग में काल्पनिकता और द्वितीय भाग में इतिहास और कल्पना का अद्भुत समन्वय किया गया है। इसकी चर्चा भी हमने कर ली है। प्रथम भाग का अर्थ हुआ पूर्वार्ध और द्वितीय भाग का अर्थ हुआ उत्तरार्ध। पद्मावत में उत्प्रेक्षा अलंकार की प्रधानता है, ऐसा विद्वानों ने मत व्यक्त किया है। अब पद्मावत एक, क्योंकि एक प्रतीकात्मक काव्य है, एक रूपक काव्य है, इसमें कौन किसका प्रतीक है ये आपको अच्छी तरह कंठस्थ करना है। इसमें रत्नसेन मन का प्रतीक है। मन से यहाँ पर अर्थ हो गया आत्मा, दोनों बात ले ली गई है, शुक्ल जी का मत भी ले लिया गया है और जायसी का मत भी ले लिया गया है। तो जायसी ने मन माना है, शुक्ल जी ने आत्मा माना है।
साधक मन किसका मन है, किसकी आत्मा है? साधक की। सिंगल द्वीप हृदय का प्रतीक है, पद्मावती सात्विक बुद्धि का प्रतीक है, अर्थात परमात्मा यानी शुक्ल जी उसे परमात्मा का प्रतीक मानते हैं। हीरामन तोता गुरु का प्रतीक है, नागमती सांसारिक बुद्धि की प्रतीक है। नागमती जो राजा रतन सेन की पहले से ही पत्नी है, रानी है, वो नागमती है, वो सांसारिक बुद्धि का प्रतीक है। राघव चेतन एक पंडित है रतन सेन के दरबार का, वो शैतान का प्रतीक है। और अलाउद्दीन खिलजी माया का प्रतीक है। पद्मावत में दोहा चौपाई छंदों का प्रयोग किया गया है, यह भी आपको ध्यान में रखना है, प्रश्न पूछा जा सकता है। अब बात आती है कि पद्मावत प्रबंध काव्य जो इतना विस्तृत सत्तावन खंडों में विभक्त है, उसकी कथा के महत्वपूर्ण पड़ाव क्या हैं। तो पूरी, पूरे पद्मावत हमारे पाठ्यक्रम में भी नहीं है, हमारे पाठ्यक्रम में केवल नागमती वियोग खंड है, लेकिन उस नागमती वियोग खंड को समझने के लिए दोस्तों उसकी पूरी कथा को यदि हम अपने ध्यान में रख लेंगे तो हमारे लिए सारे प्रश्नों के उत्तर, सही उत्तर देना आवश्यक हो जाएगा, सरल हो जाएगा। तो सबसे पहले सिंगल द्वीप खंड में सिंगल द्वीप का वर्णन किया गया है। फिर वहां का जो राजा है, सिंगल द्वीप के राजा का नाम क्या है? गंधर्व सेन, उसका वर्णन किया गया है। फिर उसके बाद उसके राज्य की सभा का, नगर का, बगीचों का वर्णन किया गया है। उसके बाद राजकुमारी पद्मावती के जन्म से कथा प्रारंभ होती है। देखिए स्तुति खंड पहला खंड है, उस खंड के बाद ये वर्णन आता है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। युवती होने पर राजकुमारी पद्मावती, उसका प्रिय तोता है हीरामन, जो गुरु का प्रतीक है, अपने प्रिय तोते हीरामन से रात दिन अपने विवाह की चर्चा करती थी। तोता एक दिन राजकुमारी की ये बात सुनकर कहता है कि देश देशांतर में वो राजकुमारी के लिए योग्य वर तलाश करने जाएगा। जब तोता ये बात कहता है तो गंधर्व सेन को यानी राजा को यानी पद्मावती के पिता को ये बात पता चलती है और वो उसे मार डालने का आदेश देते हैं। यद्यपि पद्मावती के व्यथित होने के कारण ये आदेश राजा गंधर्व सेन के द्वारा वापस ले लिया जाता है, लेकिन हीरामन तोते के मन में आशंकाएं उत्पन्न हो जाती हैं, वो भयभीत हो जाता है और यही कारण है कि एक दिन वो राजमहल से उड़ जाता है चुपचाप। राजकुमारी पद्मावती का तोता हीरावन, हीरामन भयवश राजमहल से उड़ जाता है और वन में पहुंच जाता है। वन में एक बहेलिया जो पक्षियों का व्यापार करता है, वो उसने जाल बिछा रखा है, उस जाल में वो फंस जाता है। वो जो व्यापारी है वो सिंगल द्वीप के बाजार में आता है, अपने पक्षी, जो भी पक्षी उसने पकड़े थे, जिनमें हीरामन तोता भी है, उनको बेचने के लिए। और ध्यान रहे कि उसी सिंगल द्वीप के बाजार में चित्तौड़ के कुछ व्यापारी आए हैं और उन व्यापारियों के साथ में एक ब्राह्मण भी, दीनहीन ब्राह्मण भी आया है। तो व्यापारी उसे बेचने के लिए सिंगल द्वीप के हाट यानी बाजार में गया।
जहाँ चित्तौड़ के एक ब्राह्मण ने उसे खरीद लिया, यानी व्यापारियों के दल के साथ चित्तौड़ से जो ब्राह्मण आया था, उसने उस तोते को खरीद लिया। चित्तौड़ के व्यापारियों तथा एक ब्राह्मण के सिंघल द्वीप के लौटने और एक अद्भुत तोता साथ लाने की सूचना दरबार में पहुँचती है। यानी जब ये व्यापारी दल और ब्राह्मण तोते को लेकर, हीरामन तोते को लेकर चित्तौड़ पहुँचते हैं तो सारे चित्तौड़ में उस अद्भुत तोते की चर्चा हो जाती है और उड़ते उड़ते ये खबर राजा रतन सेन के दरबार में भी पहुँचती है। राजा रतन सेन ब्राह्मण को दरबार में बुलाते हैं और उस तोते को देखते हैं और उसे एक लाख स्वर्ण मुद्राएँ देकर उससे वो तोता खरीद लेते हैं। तोता क्रमशः रतन सेन की रानी नागमती और राजा रतन सेन के सम्मुख पद्मावती के सौंदर्य का वर्णन करता है। प्रसंग कुछ इस प्रकार होता है कि राजा रतन सेन शिकार पर गए हैं, रानी नागमती श्रृंगार कर रही है तो जो हीरामन तोता है वो कहता है कि तुम तो कुछ भी सुंदर नहीं हो, अपने रूप पर इतना गर्व मत करो, क्योंकि सिंघल द्वीप में ए से एक से एक पद्मिनी युवतियाँ हैं, स्त्रियाँ हैं, उन जिनके सौंदर्य का वर्णन नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार वो नागमती से पद्मावती के सौंदर्य का वर्णन करता है। नागमती क्रोधित होकर उसे कैद कर देती है। राजा जब लौटकर शिकार से आते हैं, तोता उन्हें दिखाई नहीं देता, तब वो तोता वापस उनके पास आता है और राजा रतन सेन के सम्मुख तब हीरामन तोता पद्मावती के सौंदर्य का वर्णन करता है। राजा पद्मावती के रूप सौंदर्य का वर्णन सुनकर प्रेम के वशीभूत होकर मूर्छित हो जाते हैं और होश में आने पर पद्मावती को प्राप्त करने की लालसा उनमें इतनी प्रबल हो जाती है कि वो योगी हो जाते हैं और योगी का वेश धारण कर बारह हज़ार योगी राजकुंवरों को लेकर के वे राज्य छोड़कर पद्मावती की प्राप्ति की इच्छा से सिंघल द्वीप की ओर प्रस्थान कर लेते हैं। राजा रतन सिंह चित्तौड़ से चलकर सबसे पहले भारत में कलिंग के राजा गजपति के पास जाते हैं, क्योंकि सिंघल द्वीप समुद्र से घिरा हुआ देश है और ऐसी स्थिति में समुद्र के तट के राजा से सहायता लेनी उनके लिए आवश्यक है। तो गजपति के पास जाते हैं, कलिंग यानी उड़ीसा, वर्तमान में जो उड़ीसा है वही पुराने समय में कलिंग था, तो उसके राजा गजपति के पास जाते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं और उनसे जहाज़ लेते हैं ताकि वे सिंघल द्वीप की ओर प्रस्थान कर सकें। और फिर कितने समुद्रों को पार कर, ये जायसी ने वर्णन किया है, क्षार समुद्र, क्षीर, दधि, उदधि, सुरा और किलकिला, छह समुद्रों को पार कर सातवें समुद्र यानी मानसरोवर समुद्र पहुँचते हैं। और ये मानसरोवर समुद्र वो समुद्र है जो सिंघल द्वीप के चारों ओर फैला हुआ है। सिंघल द्वीप में राजा रतन सेन महादेव के मंदिर यानी वहाँ शिव जी का मंदिर है, वहाँ बैठकर तप करने लगते हैं, क्योंकि उनका पथ प्रशस्त कौन कर रहा है, कौन उनका मार्गदर्शन कर रहा है, हीरामन तोता जो इस काव्य में गुरु का प्रतीक है, उसके मार्गदर्शन में वो महादेव के मंदिर में बैठ जाते हैं और वहाँ पद्मावती का ध्यान करने लगते हैं। और यहीं से पद्मावती परमात्मा के रूप में, प्रतीक के रूप में यहाँ सामने आने लगती है, अर्थात सात्विक बुद्धि के रूप में सामने आने लगती है।
हीरामन तोता पद्मावती से जब राजा रतन सेन साधनारत हो जाते हैं, जप करने लगते हैं, तब वो पद्मावती से मिलने के लिए जाता है। कौन? हीरामन तोता। और राजा रतन सेन से कह जाता है कि वसंत पूजन के दिन पद्मावती जब इस शिव मंदिर में आएगी पूजा करने, तभी वह उनके दर्शन कर पाएगा। हीरामन तोते को देखकर जब लौटकर हीरामन तोता पद्मावती के पास जाता है तो हीरामन तोते को देखकर पद्मावती भाव विभोर हो जाती है, उसकी आँखों से अश्रुओं की धारा बहने लगती है। तोता उसे अपने भागने की पूरी कथा सुनाता है कि वो कहां कहां कैसे पहुँचा और कहां कहां उसने क्या क्या अनुभव किए। तोते ने पद्मावती को राजा रतन सेन के विषय में जानकारी दी और उसे एक योग्य वर बताया। और तोता बताता है कि वो अंततः राजा रतन सेन के दरबार में गया और राजा रतन सेन एक बहुत ही योग्य और पराक्रमी शासक है, जिसके शौर्य और पराक्रम की चर्चा दूर दूर तक फैली हुई है और वो तुम्हारे लिए एक योग्य वर है, ऐसा भी हीरामन तोता रानी पद्मावती से कहता है, राजकुमारी पद्मावती से कहता है। बसंत पंचमी के दिन पद्मावती पूजन के लिए आती है, वहीं उसी शिव मंदिर में जहाँ राजा रतन सेन साधनारत है साधनारत है। राजा उसके सौंदर्य को देख करके ही मूर्छित हो जाते हैं। पद्मावती चंदन छिड़क कर, क्योंकि पद्मावती भी अब राजा रतन सेन के विषय में जान चुकी है हीरामन तोते के माध्यम से, तो वो भी राजा रतन सेन से मिलने के लिए व्याकुल है। तो जब वो मूर्छित हो जाते हैं तो वो उन्हें चंदन छिड़क कर होश में लाने की कोशिश करती है, लेकिन राजा रतन सेन की मूर्छा नहीं टूटती। राजा के होश में ना आने पर अंततः पद्मावती चंदन से राजा के हृदय पर यह लिखकर जाती है संदेश। क्या संदेश लिखकर जाती है? जोगी तूने भिक्षा प्राप्त करने योग्य योग नहीं सीखा, जब फल प्राप्ति का समय आया तो तू सो गया। ऐसा उनके हृदय पर चंदन से लिख करके रानी राजकुमारी पद्मावती चली जाती है। जब मूर्छा टूटती है राजा की, जागृत होने पर राजा रतन सेन पश्चाताप स्वरूप अपनी चिता जलाकर उसमें भस्म हो जाने का निश्चय करता है। यानी राजा रतन सेन सोच लेता है कि क्योंकि पद्मावती के दर्शन वो नहीं कर पाया, उनके उनसे संवाद नहीं हो सका, तो ऐसी स्थिति में अब उसका जीने का कोई कारण नहीं बचता, तो वो अपनी चिता तैयार करके उसमें भस्म, स्वयं को भस्म करने का निश्चय करते हैं। दूसरी ओर राजा की योग साधना और हीरामन तोते के द्वारा राजा के वर्णन को सुनकर पद्मावती प्रेम के वशीभूत होकर विरह वेदना से पीड़ित हो जाती है। यानी एक और वो अपनी चिता तैयार कर रहे हैं राजा रतन सेन स्वयं को भस्म करने के लिए, क्योंकि पद्मावती के दर्शन नहीं कर सके वो अच्छी तरह से। और दूसरी ओर हीरामन तोते से राजा रतन सेन के विषय में जानकर राजकुमारी पद्मावती उनके वियोग में व्याकुल हो रही है। इधर जब राजा रतन सेन भस्म होने की तैयारी कर रहे हैं तो हनुमान जी वहाँ पर उपस्थित हैं और हनुमान जी देखते हैं कि राजा भस्म होने की स्थिति में है, भस्म करने का क्या प्रयास कर रहे हैं, तो वे उड़ करके बहुत शीघ्रता से शिव और पार्वती के पास जाते हैं और राजा रतन सेन के स्वयं को भस्म करने का संदेश उन्हें सुनाते हैं। शिवजी तत्काल वहाँ आते हैं और राजा रतन सेन को सिद्धि गुटिका प्रदान करते हैं। सिद्धि गुटिका यानी राजकुम, राजकुमारी पद्मावती तुम्हें प्राप्त होंगी, ऐसी गुटिका उनको प्रदान करते हैं। देखिए किस तरीके से सूफी काव्य है, लेकिन यहाँ पर भारतीय काव्य परंपराओं, भारतीय धार्मिक आदर्शों, भक्ति आदि का समावेश कितनी कुशलता से किया गया है। हनुमान जी, शिव पार्वती का आगमन, शिव जी के द्वारा सिद्धि गुटिका देना, ये सभी भारतीय संदर्भ को पुष्ट करते हैं। यही कारण है कि शुक्ल जी कहते हैं कि हिंदुओं और मुसलमानों के बीच जो अजनबीपन था उसे दूर करने का महत्वपूर्ण कार्य जायसी ने किया। राजा रतन सेन योगी के वेश में राजा गंधर्व, अब जब सिद्धि गुटिका प्राप्त हो जाती है तो राजा रतन सेन सीधे राजा गंधर्व सेन के महल के द्वार पर पहुँचते हैं और भिक्षा में राजकुमारी पद्मावती को मांगते हैं। दूत जब ये बात सुनते हैं तो वे क्रोधित हो जाते हैं और राजा के पास जाकर ये समाचार सुनाते हैं कि महल के द्वार पर एक योगी खड़ा है, बारह हजार योगी कुंवर उसके साथ हैं और वो भिक्षा में पद्मावती, राजकुमारी पद्मावती को मांग रहा है। दीर्घ काल तक जब राजा की ओर से कोई भी समाचार नहीं आता तो राजा रतन सेन अपने रक्त से पद्मावती को पत्र लिखते हैं और हीरामन तोते के माध्यम से पद्मावती तक वो पत्र पहुंचाते हैं। राजा गंधर्व सेन, उधर दूसरी ओर राजा गंधर्व सेन इसको रतन सेन की धृष्टता मानकर, क्योंकि वो रत्न सेन के वास्तविक परिचय से अवगत नहीं है, परिचित नहीं है, तो वो रत्न सेन को कैद करने का आदेश देते हैं और उन्हें कैद में अनेक प्रकार के कष्ट भी दिए जाते हैं। पद्मावती राजा रतन सेन की कैद का समाचार सुनकर व्याकुल होकर मूर्छित हो जाती है। यानी राजकुमारी पहले ही विरह व्यथा में पीड़ित थी, जब उन्हें पता चलता है कि उनके पिता ने राजा रतन सेन को कैद कर लिया है, उन्हें अनेक यातनाएँ दी जा रही हैं, तो वह इत, उसकी व्याकुलता इतनी बढ़ जाती है कि वो मूर्छित हो जाती है। गंधर्व सेन ने राजा को सूली पर चढ़ाने का आदेश दिया और फिर राजा गंधर्व सेन जो है पद्मावती के पिता, वे आदेश देते हैं अपने कर्मचारियों को, अपने सेवकों को कि राजा रतन सेन को सूली पर चढ़ा दिया जाए। तो जिस समय सूली पर चढ़ाने की तैयारियाँ की जा रही हैं राजा रतन सेन को, उसी समय भाट का वेश धारण कर भगवान शिव वहाँ पहुँचा पहुँचते हैं और वे राजा गंधर्व सेन यानी पद्मावती के पिता के समक्ष रत्न सेन का वास्तविक परिचय प्रस्तुत करते हैं कि ये कोई योगी नहीं है, बल्कि ये एक शौर्यवान और पराक्रमी शासक है चित्तौड़ का और इसका बहुत ही उज्जवल वंश है। और इस बात की जो कुछ भी भगवान भाट वेशधारी जो भगवान शिव हैं वे कहते हैं रत्न सेन के विषय में, उसकी पुष्टि स्वयं हीरामन तोता भी करता है। तो राजा रत्न सेन का जब वास्तविक परिचय उन्हें ज्ञात होता है, किनको? राजा गंधर्व सेन को, तो वे राजा रतन सेन को बंधन मुक्त कर देते हैं और पद्मावती से उनका विवाह कर देते हैं।
दूसरी ओर राजा रतन सेन की जो पहली रानी है नागमती, वो दीर्घकाल तक पति के न लौटने पर वियोग व्यथा से पीड़ित हो जाती है और अपने पति के पास संदेश भेजने का प्रयत्न करती है। सिंगल द्वीप में विवाह के पश्चात राजा गंधर्व सेन अपनी पुत्री पद्मावती और रत्न सेन को विदा करते हैं। अनेक देश विदेशों को पार कर राजा रतन सेन पद्मावती के साथ चित्तौड़ पहुँचते हैं। रानी नागमती और पद्मावती के मध्य विवाद की स्थितियाँ उत्पन्न होती हैं, जो कि भारतीय परिवारों के लिए एक आम बात है। दूसरी ओर राजा रतन सेन द्वारा निष्कासित राघव चेतन, जो कि एक पंडित था और किसी कारणवश क्रोधित होकर राजा रतन सेन उसे दरबार से निष्कासित कर देते हैं, तो राघव चेतन अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में पहुँच जाता है, क्योंकि वो राजा रतन सेन से बदला लेना चाहता है और वहाँ पर पद्मावती के सौंदर्य का वर्णन करता है। अब अलाउद्दीन खिलजी के मन में भी पद्मावती को प्राप्त करने की लालसा उत्पन्न हो जाती है। फलतः अलाउद्दीन खिलजी पद्मावती को प्राप्त करने की लालसा से चित्तौड़ पर आक्रमण करता है, युद्ध होता है, अंततः संधि करता है, क्योंकि कुटिल है अलाउद्दीन खिलजी और वो तरकीब से पद्मावती को प्राप्त करना चाहता है, तो संधि प्रस्ताव भेजता है राजा रतन सेन के पास। राजा रतन सेन उस बात पर विश्वास करके उन्हें चित्तौड़ में भोज पर आमंत्रित करते हैं, भोज करता है और इसी बीच वो राजा रतन सेन को धोखे से बंदी बना लेता है। दूसरी ओर एक और शासक हैं जो राजा रतन सेन से द्वेष भाव रखते हैं, शत्रु भाव रखते हैं, वे हैं कुंभल नेर के राजा देवपाल। वे भी पद्मावती के सौंदर्य की चर्चा सुनते हैं तो पद्मावती के अपहरण के लिए कुमुदिनी नामक एक दूती यानी एक कुटिल स्त्री को भेजते हैं और पद्मावती क्रोधित होकर उस दूती को सजा देती है। इससे जो देवसेन हैं, देवपाल हैं, वो और अधिक क्रोधित हो जाते हैं। अलाउद्दीन ने पद्मावती के पास एक जोगिन वेशधारी कुटिल स्त्री को भेजा ताकि वह पद्मावती को उसके पास ला सके। दूसरी ओर अलाउद्दीन भी एक और कुटिल स्त्री जो योगिन के वेश में पद्मावती के पास आई, उसको भेजता है ताकि वो स्त्री पद्मावती को उनके पास लेकर आ सके, लेकिन वो कुटिल स्त्री भी अपने कार्य में, अपने लक्ष्य में सफल नहीं हुई। पद्मावती गोरा बादल से, रा, राजा रतन सेन को तो अलाउद्दीन खिलजी ने बंदी बना लिया है, तो उसको राजा रतन सेन को छुड़ाने के लिए, मुक्त कराने के लिए गोरा बादल नामक जो दो वीर हैं उनसे परामर्श करती हैं और राजा को अलाउद्दीन की कैद से मुक्त करने की योजना बनाती है। गोरा बादल घोर युद्ध करते हैं वहाँ और गोरा युद्ध में वीर गति को प्राप्त होता है। बादल राजा रतन सेन को लेकर चित्तौड़ लौटता है। देवपाल से रतन सेन का युद्ध, जब चित्तौड़ लौटते हैं राजा रतन सेन तो उनको पता चलता है कि देवपाल ने किस तरीके से एक कुटिल स्त्री को भेजा पद्मावती को ला, लाने के लिए और किस प्रकार उन्होंने आक्रमण किया, तो वे क्रोधित हो जाते हैं और देवपाल पर आक्रमण कर देते हैं। दोनों राजाओं के बीच आक्रमण युद्ध होता है, भयंकर भीषण युद्ध होता है और युद्ध में राजा रतन सेन वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। दोनों रानियाँ सती हो जाती हैं। इस तरह का वर्णन पद्मावत में किया गया है। चित्तौड़ पर फलतः अलाउद्दीन खिलजी यानी मुसलमानों का अधिकार हो जाता है और यहीं पर पद्मावत नामक जो महाकाव्य है, जो प्रबंध काव्य है, वो समाप्त हो जाता है।
अब बात आती है नागमती वियोग खंड की, तो कुछ एक महत्वपूर्ण बिंदु है नागमती वियोग खंड। जैसा कि दोस्तों नाम से ही स्पष्ट है, जब राजा रतन सेन पद्मावती को प्राप्त करने की लालसा से सिंघल द्वीप की ओर प्रस्थान कर लेते हैं और कई वर्ष बीत, कई महीने बीतने के बाद भी उनकी कोई सुध नहीं आती, कोई खबर नहीं आती और ना ही वे स्वयं लौटते हैं, तब नागमती जो उनकी रानी है वो उनके विरह में व्याकुल होती है। किस किस तरह से विभिन्न ऋतुओं में किस प्रकार के अनुभव, किस प्रकार की पीड़ा का अनुभव वो करती है, इसका पूरा का पूरा जीवंत और मर्मस्पर्शी चित्रण जायसी ने नागमती वियोग खंड में किया है। इससे संबंधित महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं उनको हमें कंठस्थ कर लेना है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि नागमती वियोग खंड पद्मावत का तीसवां खंड है। हमने पढ़ा था दोस्तों कि पद्मावत पूरा का पूरा जो प्रबंध काव्य है सत्तावन खंडों में विभक्त है, 57 खंड है और उसमें से तीसवें नंबर का जो खंड है वो है नागमती वियोग खंड। चित्तौड़ के राजा रतन सेन, राजा रतन सेन के चित्तौड़ के राजा रतन सेन दो बार आ गया है। राजा रतन सेन के सिंघल द्वीप जाने पर उनकी पहली रानी नागमती के वियोग की व्यथा का चित्रण यहाँ कवि ने किया है। और ये जो पंक्ति है, प्रश्न पूछा जा सकता है कि नागमती वियोग खंड की पहली पंक्ति कौन सी है? नागमती चितौर पथेरा पिउ जो गए पुण्य कीन न फेरा। इस पंक्ति का अर्थ है कि नागमती चितौर यानी चित्तौड़ की ओर आने वाले मार्ग पर लगातार हेरा देखती थी, यानी टकटकी लगाए बैठी रहती थी और ये सोचती थी मन में, पीयू जो गए पुण्य कीन न फेरा, कि मेरे प्रियतम जो इस मार्ग से गए थे वे वापस अभी तक लौटकर नहीं आए, जबकि बहुत लंबी समय अवधि, बहुत लंबी समय सीमा व्यतीत हो चुकी है। तो ये नागमती वियोग खंड की पहली पंक्ति है, प्रश्न पूछा जा सकता है। ना कोकिल ना पपीहरा जेहि सुने आवे कंत, ये नागमती वियोग खंड की अंतिम पंक्ति है। इन दोनों पंक्तियों को कंठस्थ कर लेंगे। इस पंक्ति का अर्थ है विरह व्यथा से पीड़ित नागमती को अपने प्रियतम से मिलने की कोई राह नहीं सूझ रही। वो अलग-अलग पक्षियों के माध्यम से अपने प्रियतम को संदेश भेजने का प्रयत्न करती है और अंततः कहती है कि ना तो मेरे पास कोकिल है ना पपीहा है जिसकी ध्वनि सुनकर के कंत यानी मेरे प्रियतम आ जाएं। इसका व्यंज-, व्यंजना इसकी ये है कि पुराने समय में कोकिल और पपीहा जो कि वसंत ऋतु में बोला करते थे और वसंत ऋतु प्रेम की ऋतु मानी जाती है दोस्तों, तो उस स्थिति में यह माना जाता था, ये काव्य रूढ़ी है कि कोयल और पपीहे की बात सुन करके हृदय में प्रेम के भाव उत्पन्न होते थे। तो नागमती ये सोच रही है कि अगर राजा के समीप को, कोयल और पपीहे की ध्वनि उनको सुनाई देती तो संभवतः वे उन्हें मेरी याद आ जाती, मेरे प्रति प्रेम का भाव उनके हृदय में उत्पन्न होता और वे लौटकर कंत यानी प्रियतम, वे लौटकर मेरे पास आ जाते। तो क्योंकि वे अभी तक लौटकर नहीं आए तो संभवतः उनके पास कोयल और पपीहरा नहीं है। ऐसी ये नागमती की वियोग खंड की अंतिम पंक्ति है। नागमती वियोग खंड में कुल 19 दोहे हैं।
चौपाई की सात अर्धालियों के बाद एक दोहे का विधान किया गया है, यानी दोहा चौपाई शैली में यह काव्य लिखा गया है। तो अर्धाली क्या होता है? जो चौपाई होती है दोस्तों, उसमें दो पंक्तियां होती हैं। रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाहे पर वचन न जाई। ये दो पंक्तियां हैं और ये चौपाई है। तो रघुकुल रीति सदा चली आई, ये एक अर्धाली है और दोनों मिलकर दो अर्धाली हो गई, यानी दोहे का आधा भाग अर्धाली कहलाता है। तो सात चौपाई की सात अर्धालियों के बाद एक दोहा लिखा गया है। तो 19 दोहे हैं तो अर्धालियां कितनी हो गई? कुल मिलाकर 133 अर्धालियां हैं। यहां पर चौपाई की कितनी पंक्तियां हैं? 133 पंक्तियां हैं। अर्धाली शब्द इसलिए लिखा गया है कि यदि प्रश्न पत्र में अर्धाली आए तो आप भ्रमित ना हो। अर्धाली का अर्थ है चौपाई की एक पंक्ति। तो दोस्तों ये हुआ हमारा आज का सत्र और इस सत्र में हमने जायसी के पद्मावत, जायसी के जीवन परिचय, सूफी काव्य परंपरा, उनके पद्मावत और नागमती वियोग खंड पर बातचीत की। नागमती वियोग खंड के पदों पर आधारित प्रश्नों की चर्चा हम अगले सत्र में करेंगे और उन्हीं प्रश्नों के साथ-साथ हम उसके महत्वपूर्ण पद्यांशों को भी समझेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।